तो जैपूर की गलियों में तो यह मिल जाता है कांजी वड़ा जब भी हम बजार जाते हैं तो हम कांजी वड़ा जरूर खा के आते हैं 20 रुपे की प्लेट मिलती है बड़ी शानदार तो आज बन रहा है फाइनली राजस्थानी कांजी वड़ा सबका फेवरेट तो हाइ दोस्तों आप सभी का स्वागत है मम्मा की रसोई में तो यह हमारे राजस्तान में अकसर होली दिवाली और बासेड़ा इन तीनों त्यमारों पर बनाये जाता है सबसे ज़्यादा तो होली और बासेड़े पर बनाते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो कांजी बड़े बनाने के लिए सबसे पहले हमें कांजी तयार करनी पड़ेगी और दाल भी होनी पड़ेगी तो मैं दो तरह की कांजी बना की बताऊंगी एक धाई वाली और बिना धाई वाली तो मैंने दोनों पानी एक एक लिटर लिया है और इसे गरम कर लिया है और एक कप मैंने मून की दुली दाल लिये तो सबसे पहले तो मैं दाल भीगो देती हूँ, दाल चार से पांच गंटे में भीग के रेडी हो जाती है, लेकिन मैं इसे ओवरनाइट भीगने के लिए रखूंगी, तो दाल हम भीगने के लिए रख देंगे, और अब हम इसमें राई पीसेंगे, तो राई मैं चमच से बत एक लिटर में दो चमच सापी सेंट है, अब इसे हमें पीस ना है, तो मैं इसे पीस लूँगे, तो मैंने राई को पीस लिया है, अब हम धाई वाली में थोड़ी कम डालेंगे, और बिना धाई वाली में थोड़ी जादा डालेंगे, तो मैं देड चमच तो इसमें डालू आप बापी में इसी में डाल दोंगे तो यह तो हमने राइ डाल दिये पानी गरम करके थोड़ा सा ठंडा कर ले पहले तो पानी को फुल गरम कर ले और फिर थोड़ा सा थंडा करे ज्यादा नहीं इसमें तो तो टेत चमझ दाली है किहां मैंने टोटल चार्ट गांच ली थी छी बेर इसमें बखि इसमें अब मैंने इसमें धही लिया है नहीं ले तो मैंने 1 44th कप पुप तो मैं इसमें दही डाल दूंगे और अचसे किटे स्बिए पहँ के डाल दने हैं पहला आपम पास पांब inhib inter इसमय हम डालेंगे नमग आदा चमछ नमग ही इसमें डालेंगे और अधा चमछ ही इसमें यूद को चाहिए इसह अलग अलग क्यों मैं यह दैवाला बना रही और यह बिना दैवाला है बजार में अक्सक करके देखेंगे की कौन सा ज्यादा अच्छा है वह बाद में मेहूल बताएं तो एक चमज में लाल मिर्ची दाल रहे हैं आप लाल मिर्ची की quantity कम ज़्यादा कर सकते हु तीखा खाता है कोई कम तीखा खाता है और यह मिर्ची मेरे तीखिन नहीं है एक चमच इसमें डाल दोंगे तो हमें नमक मिर्ची कला नमक हीं सभी चीडल दी है अब इसे हम मिक्स कर देंगे अधिए मिट्टी वाले बर्तन में बना सकते हो और इस तरह से कुछ तो बारा घंते करीबन हो गई हैं तो मैंने कांजी गड़े को भी टेस्ट करके देख लिए इनमें भी खटाई आगाई है यह मेरा बिना धैई वाला है और यह दाई वाला है और दाल भी बीखके रड़ी होगे तो आप हमें दाल को पीसना है तो मैंने दोके साप कर लिए इसे पीसते समय इसमें ज्यादा पानी नहीं डाले कोशिस यही करें बिना पानी अगर फिर भी नहीं पीसे तो आप तोड़ा सा पानी इसमें एड कर सकते ह अगरे इतना सा पानी है तो मैं इस पानी को डाल देंगे ज्यादा डालने यह आउशकता नहीं यह दाल पिस जाएगे तो अब इस दाल को हम पीस लेगे तो यह मैंने पीस लिए देखे है जैसे बिना पानी डाले भी पिस सकती है दाल तब थोई पतली लग रही है मुझे तो मैं इसमें बाइंडिंग के लिए ग्योंगा आठा डालूँगे बस दो चमची मैं डालूँगे दो टेबल इस्पून करीवन है और यह मैंने मसाले लिए आधी चमच लाल मिर्ची आधा चमच कुटावा धनिया आधी चमच सोंप और आधा चमच नमक की और बाकि इसमें कोई भी समान डालने की आउशकता नहीं है क्योंकि हमने उसमें ड प्रावुद धनिया डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो और नहीं डालना चाहते हो तो आप उसे इसकी भी कर सकते हो इससे बस मिक्स ही करना है अच्छी तरह आठा मिक्स हो जाए इसमें तो मैं तेल भी घरम करने के लिए रख देती है चाहते है इसको तो जैपूर की गलियों में तो यह मिल जाता है कांजी बड़ा जब भी हम बजार जाते तो हम कांजी बड़ा जरूर खा के आते बीस रुपे की प्लेट मिलती है बड़ी शानदार जाओ तो आप इसमें हींग भी डाल सकते हैं लेकिन हमने हींग पानी में डाल दिया है तो यह मिक्स हो गई और इसको बनाने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं लेकिन हम जैसे बनाते हैं नॉर्मली वैसे ही बता रहें वैसे यूतुब पर डाल रहें मैंने उसमें चोले की डाल डाल दाली लेकिन काफी वीवर्स को चोले की डाल में दिक्कत आती है इसलिए भी मैंने सोचा खाली मूं की दाल से ही बनाया जाए तो यह मैंने कपड़े को गीला कर लिया है कटोरी में मैंने इसे सेट कर लिया है तेल गरम हो जाए कि आपको थोड़ी दाल पत्री दिखाई दे रही होगी बाकि आप बिना उमने एक चमस पानी डालना था तो वह एस्ट्रा है बाकि मुंग की दाल ऐसे ही पीश जाएगी आपकी बिना पानी डाले भी आप पीश सकते हो तो बस यही है कि मश्क ट्राय रेसिपी है और मश्क शेयर रेसिपी भी है आप ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स में रेसिपी ग्रूप्स में कि मैं तो इसे होली और बहुत सेड़ा साल में दो बार तो बनाती बनाती और अगल बगल वालों को भी देते हैं उनको भी इंतजार रहता है कि हमारे कांजी बड़ा आने वाला है जैसे रोड तीच पर रोड भी अगल बगल वालों को भी देते हैं और उनको भी बुलाते हैं घर पर और खिलाते हैं तो मैं अब इस पर या तो आप चमत से रख दीजिए या हास से रख दीजिए और आप चमत से भी बना सकते हो और इस तरह से भी बना सकते हो अगर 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 तेल में अगर यह तो आप इसको हाथ में लेजिए इस तरह से और इस तरह से छोड़ दिए अगर इस नहीं दाइर इस चोड़ देते हैं अगर इस तरह कि गाजर की कांजी भी बनती है कई चीजों भी लेकिन काजर अपन तो नॉर्मल यह ज्यादा बनाते हैं ज्यादे ही बनाती मैं तो गाजर की नहीं मैंने तो कभी गाजर की कांजी शायद गुजरात में फेमज है मैंने तो अभी खाई भी नहीं अभी एक और डाल देते इस में कपड़े को गीला कर ले मैंने पूरा कपड़ा एक साथ ही गीला कर लिया है अब इस तरह से हम बना लेंगे और अभी नहीं हम सीखने देंगे तो अभी नहीं हम पल्टेंगे अब दूसरी तरह में आपको बताऊंगे अगर इस तरह से नहीं बनाना चाते हो कपड़ा लगा के तो आप चमसी भी बना सकते तो में दूसरी तरह में बता देते यह शिखने देंगे करते हैं ज्यादा तेज नहीं रखे सिंसे मीडियम मलब मीडियम रख्या है अगर फुल कर दोगे तो अंदर से कच्छे रह जाएंगे और मैंने पानी भी तयार करके रख लिया है यह पानी नोर्मल है हम पानी में इनको बिगोएंगे आप इससे दही बड़ी बना सकते हो क क्ति दो आधिक विलियम सकने देंगें तो यह इस तरह से मोर देंगे तो यह इस तरह से शेख लेंगे देगे इस तरह से ख़ल लेंगे इसमार्ट अ और हम चं शे बनाएंगे बड़े अच्छे लगारा है इन्हें हमें बिगोना तो थोड़ए ठंडे होंगे उसके बाद कर लें इस तरह से सोग्त कर लें तो जैसे भी सूगिदा हो आप उस तहर से बना सकते हो इस ने एको यहां जागता हैं यहां जी सकतक हैं थाई निक पतले अच्छे लगता हैं Ronda बॉज अंदर पैर इतल यहां में जोड़ना उनक हुवाया है स्हाल गानते हैं अभर्ल अओ गाना है्तो हं जुश्काव सब्सक्रेक्थ पसंद करते हैं और इजी ही बताती हूं मैं सभी को सभी हमने डाल दिया है अब इने भी मैं सेख लूँगे और बाद में ठंडे होने के बाद हम इने पानी में डालेंगे तो यह मैंने बिगो दिये थे कम से कम 15-20 मिनिट बिगो दे और कुछ मैंने चोटे भी बनाएं क्योंकि काफी बीवर से यसे भी बनाते हैं चोट चोटे तो मैंने सभी ऑप्शन बता दे हैं आप चोटे भी बना सकते हो बड़े भी बना सकते हो मीडियम भी बना सकते हो तो मै यहाम से मेरा फॉर्टी पानी में कि यहां थोड़ाल समय Anga a अब इन्हां हम दबाकर पानी में डाल देंगे आदे स्मेंड दैम देग casos बाकि अभी मेहूर टेस्ट करेगा इस वाले पानी को चोईस गंटे रखे और यह वाले बारा गंटे में सब दोनों में डाल देती हूं और मने कोईला भी तयार करने के लिए इस पर रख दिया बैस में दूनी लगाएंगे कुछ चोटेस में डाल देते हैं तो आपको भी कोई कंफ्यूजन होता आप कमेंट करके पूछ ले ना हम बताने की पूरी कोशिश करेंगे अब हम इसमें दूनी लगाएंगे हमने इसमें हिंग डाली दिया था मैंने दो प्लेट में आठा चिक्का दिया है जो हम चपाती बनाते हैं बस वही आठा है और यह कोईल भी तयार हो गया है कि इस तरह से इस पर कोईला चिक्का देनी है अगर गिर भी जाता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है नहीं है यह चोटा था थोड़ा से इसमें फून लगाई इस तरह से और फिर इसके उपर गी डाल दीचे दिखेंगे कि इसे हम धग देंगे कोई भी आप बजन रख दीजिए इसमें अब इसे कम से कम 10 मिनिट इसी तरह रहने दें जब तक इसमें धुआ आ रहे है तब तक इसे डगा रहने दें इस पर भी में इसी तरह कर लेंगे को लिए लगाना जरूरी है क्या इससे अच्छा टेस्ट आएगा अगर यह नहीं लगाते हो तो जैसे आप इसमें कटोरी रखके भी आप लगा सकते हो इसका कोईला सेल हो इसका है आटा सेल ही तो दूसरा लगाते हो इस तरह से में चिप कर देंगे हुआ है है दोनों को 13 मिंट इसी तरह रहने देगे ताकि हमारे बड़े भी बीग जाएंगे और इसमें दूनी भी लगके रड़ी हो जाएं लुदे हैं 14 मिनिट वात ओद पंदरा से 20 मिनीट हो गया है इसमें दूनी भी लगके रड़ी हो गया इस तरह से कोईला गिर जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो यह तो है हमारा धाई वाला तो हमने धाई वाला टेस्ट करके देख लिया धाई वाले में तो काफी अच्छी खटाई आ गई है यह तो खाने को बिल्कुल रेडी है अब यह मेहुल टेस्ट करेगा फिर दूसरा राई वाले में थोड़ा समय लगता राई वाले में पूरे डबल टाइम लगता है और इस वाले में अब आप चाउत इसमें उपर मसाला डाल सकते हैं बाकि अधरवाई डाल देते आवशकता नहीं है अब दूसरा भी चेक कर ले देखें यह बीना धही वाला है तो इसमें भी अमने टेस्ट करके देख लिए इसमें थोड़ी खटाई कम आई यह तो यह मतलब डबल मतलब 8 से 10 गंटे बाद यह भी खाने के लिए रेडी हो जाएगा तो अगर आपको 10 से 12 गंटे में खाना है तो आप धही वाला जरूर ट्राइ कीजिए और थोड़ा लेट खाना हो 20 गंटे रखना हो तो यह वाला बना सकते बिना धही वाला तो अब नहीं हुर टेस्ट कर रहा है यह बिना धही वाला है और यह दही वाला है तो बिल्कुल कांजी वड़ा तो मेरा एक फेवरेट दिश है जब भी बाहर शहर में जाते हैं और कांजी वड़ा का मिल जाता है तो जरूर से खाते ही है मजा आ जाता है क्योंकि भूमते भूमते तो खाने का अलगी मजा होता है तो यह तो है दही वाला और दही वाले में तो जल्दी खटा ही आ जाती है मैं तो बारा गंटे बाद बस दही वाला तो रेडी हो जाता है मेरा खाने के लिए एक दम शांदार जैसा बाजार में मिलता है वैसा ही है इसका मेनली मेरका पानी जादा पसंद है तो पानी होता ह तो आप दूसरा चखिए अब दूसरा है बिना खरी वाला इसने अभी खटाई आना बाकी है या फिर राई की कौंटेटी भड़ा सकते बाकी खटाई आ जाएगी सब चीज सही है वाला एकको इसी सी डाली है मैंने तो इसमें दस बारा घंटे हो लगे में अभी खटाई आने में फिर बड़ी और बीच जाएंगे इसमें अच्छी तरह बिल्कुल और ये जल्दी से खराब नहीं होता बिना धही वाला जल्दी खराब नहीं होता दही वाला जल्दी खराब होता में एक दिन दो दिन ज्याद में रख दीजिये गरमीयों गेमसु में तो ठंडा ठंडा अच्छा लगता है तो आप इसे फ्रीज में रख दीजिये फ्रीज में तीन दिन तक एक खराब नहीं होगा तो अब ये तस घंटे बाद इसमें खटाई आएगी तो जब बताने की ज़र्वरत है या नहीं पस हो गया एंडिंग तो पूरा हमने डिटेल में बताया है वैसे कांजी बड़ा तो कोई प्रोब्लम नहीं आनी चाहिए फिर भी अगर कोई भी आती है जब भी जो पहली बार बनाता है उसको कोई न कोई तो आती है जाती है तो आप बनाएगी खाये और बनाके जो फोटो है उसको भी शेयर कीज ताकि हम भी हमको भी पढ़ता चले कि आपसे कैसा बना बस इस वीडियो इतना ही रहेंगे आपका धनिवाद भी देखने के लिए बाइबाइब